Hey guys, welcome back to She's World. तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी veg dum biryani, जो बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कटोरी सोया चंक्स लिया हुआ है। इसे हल्के गुनगुने पानी में 15 से 20 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। गुनगुने पानी में भिगोने से ये बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। साथ ही बिरयानी वाला चावल लिया है, इसे आधे घंटे के लिए भिगो के रख दिया है। जब तक चावल सोक हो रहे हैं तब तक हम बिरिस्ता तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए प्याज को लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लेंगे और सारे प्याज को इस तरीके से अलग-अलग कर लेंगे। यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए हैं। कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। जब ये ऑयल तेज़ गरम हो जाएगा तो हम ये सारा प्याज इसमें डाल देंगे। प्याज को धीमी आंच पे क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। और हाँ, ध्यान रहे, प्याज बहुत जल्दी ही जल जाता है। तो प्याज जैसे ही गोल्डन ब्राउन होने लगेगा हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे प्याज को बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगा है। तो इसी स्टेज पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे प्याज को एक स्ट्रेनर पे निकाल लेंगे। प्याज निकाल के हमें इसका सारा ऑयल निकाल देना है। तो स्ट्रेनर पे प्याज डालने के बाद इसे हम अच्छे से प्रेस करेंगे तो इसका सारा ऑयल कढ़ाई में ही निकल जाएगा। यहाँ पे देखने में आपको लगेगा कि अभी प्याज क्रिस्पी नहीं हुआ है, लेकिन परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये थोड़ी देर ठंडा होने के बाद अपने आप ही क्रिस्पी हो जाता है। तो इस तरीके से सारा ऑयल निकालने के बाद हम एक प्लेट पे टिश्यू पेपर रखेंगे और उसके ऊपर ये सारा प्याज रख देंगे। इसे हम अच्छे से ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगा। यहाँ पे बिरिस्ता बन के हमारा तैयार है। अब हम आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो हमने चावल सोक करने के लिए रखे हुए थे, इनका सारा पानी निकाल के इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। एक पतीले में पानी गर्म करेंगे और ये जब पानी अच्छे से बॉयल हो जाएगा तब इसमें हम सारा चावल डाल देंगे। चावल डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, एक से दो बार हमें इसे अच्छे से चला देना है। और चावल को हमें सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही कुक करना है, बाकी हम इसे दम में पकाएंगे। चावल के पानी में हम हरी इलायची, लौंग और काली मिर्च डाल देंगे। बस पाँच से सात मिनट में ही ये चावल सेवेंटी परसेंट कुक हो जाएगा। चावल से सारा पानी हम निकाल देंगे और चावल को ढक के रख देंगे। सोया चंक्स भी बहुत अच्छे से भीग के तैयार हो चुके हैं, सॉफ्ट हो चुके हैं। इसका हम सारा पानी निकाल देंगे। हाथ से निचोड़ के इसका सारा पानी निकाल देंगे। उसके बाद हम एक बाउल लेंगे और ये सारे सोया चंक्स उसमें डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मैरिनेट करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच दही डाल देंगे।
एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, ये घर पे ही तैयार किया हुआ है क्योंकि बाहर वाले में अच्छे से टेस्ट नहीं आता है। एक बड़ा चम्मच गरम मसाला, आधी छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक बड़ा चम्मच नमक और जो बिरिस्ता हमने तैयार किया हुआ था वो इसमें थोड़ा सा डाल के हाथ से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि चम्मच से ही अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो इसे हाथ से ही अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट बाद एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं। तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, इलायची, जीरा और काली मिर्च। इन सबको तेल गरम करेंगे एक कढ़ाई में और उसमें ये डाल देंगे। बिरयानी में सारा टेस्ट इन खड़े मसालों से ही आता है। तो खड़े मसाले डालने के बाद जो हमने यहाँ पे सोया चंक्स मैरिनेट करके रखे हुए थे वो सारे इसमें डाल देंगे और बहुत ही अच्छे से इसे हम भून लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें इतना ही पकाना है कि ये बहुत अच्छे से भुन जाए। इसमें दो बड़े चम्मच बिरयानी मसाला डाल देंगे। आप यहाँ पे कोई भी बिरयानी मसाला डाल सकते हैं, ये बाज़ार में बहुत ही ईज़िली अवेलेबल है। जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें से आधा सोया चंक्स हम एक बाउल में निकाल लेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरा वीडियो नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे आधा सोया चंक्स निकालने के बाद हम इसे कढ़ाई में इस तरीके से फैला देंगे और उसके ऊपर जो हमने बिरयानी के चावल पका के रखे हुए हैं वो आधे इसके ऊपर फैला देंगे। चावल के ऊपर थोड़ा सा बिरिस्ता डालेंगे। बिरिस्ता डालने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करिएगा, बिरयानी का टेस्ट इससे बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा हरा धनिया और यहाँ पे मैंने फूड कलर लिया हुआ है, तो ऑरेंज फूड कलर में थोड़ा सा पानी मिक्स करके दो से तीन ड्रॉप इसके ऊपर डाल देंगे। ऊपर से आधा छोटा चम्मच बिरयानी मसाला। जो हमने आधे सोया चंक्स बचा के रखे हुए थे वो इसके ऊपर फैला देंगे। अब इसके बाद फिर से हम इसके ऊपर चावल डाल देंगे। चावल को अच्छे से चारों तरफ से फैला देंगे। चावल को चारों तरफ फैलाने के बाद हम ठीक उसी तरीके से फिर से इसके ऊपर बिरिस्ता डालेंगे। उसके बाद हरा धनिया और थोड़ा सा बिरयानी मसाला डालेंगे। जैसे हमने पहले लेयरिंग करी थी, बिल्कुल ठीक वैसे ही इसकी भी लेयरिंग करेंगे। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे ऊपर से। नमक डालने के बाद जिसमें हमने प्याज फ्राई किया था, वो जो ऑयल बचा हुआ था, यहाँ पे चार से पाँच बड़े चम्मच वो ऑयल डाल देंगे।
ऑयल डालने के बाद हमारी बिरयानी तैयार है बिल्कुल दम के लिए। तो यहाँ पे कढ़ाई को हम ढक देंगे और गैस के ऊपर हम तवा रखेंगे। ये नॉर्मल रोटी वाला तवा है, उसी को यूज़ किया हुआ है। तवे पे हम कढ़ाई रखेंगे और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। कढ़ाई के चारों तरफ हमें ये गुथा हुआ आटा लेना है और इसे चारों तरफ से अच्छे से सील कर देना है। चारों तरफ आटा लगाने के बाद इसकी स्टीम कहीं से भी नहीं निकलनी चाहिए, तो हम इसे भी कवर कर देंगे। अब इसे हम कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए तवे पे रख देंगे और गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। लो फ्लेम पे 20 मिनट तक हम बिरयानी पकाएंगे। उसके बाद इस आटे को हटा देंगे और यहाँ पे 20 मिनट हो चुके थे। चारों तरफ से चाकू से आटे को हटा दीजिएगा और इसका ढक्कन खोल करके देखिएगा, हमारी dumbriyani परफेक्ट बिल्कुल बनके तैयार है। और यकीन मानिए, बनाने के बाद आपको खुद लगेगा और समझ में ही नहीं आएगा कि ये बिरयानी आपने ही बनाई है। थोड़े से प्याज और रायते के साथ इसे गर्मा-गर्म सर्व करिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये veg dum biryani कैसी लगी। सोया veg dum biryani आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा।